मिस वाल्डो की बात कही थी। मिस वाल्डो हरिदासी किस प्रकार से, यद्यपि वो शॉर्ट हैंड नहीं जानती थी, फिर भी उन्होंने स्वामी जी के प्रवचनों को लिपिबद्ध करने का कठिन कार्यक्रम किया था, विशेष करके कार्य किया था, विशेष करके इंस्पायर्ड टॉक्स, दिव्यवाणी, देववाणी, जो कि थाउजेंड आइलैंड पार्क में स्वामी जी ने प्रवचन दिए थे, उसका सारांश निकाल करके बहुत बड़ी सेवा उन्होंने मानव जाति की की है। और हमने कहा था the complete works of Swami Vivekananda में उनके जितने वार्तालाप हैं वो तो किसी और ने रिकॉर्ड किए हैं, उनकी डायरी में से, शरतचंद्र चक्रवर्ती ने अपनी डायरी में से लिखे हैं, परंतु जो पोएम्स हैं, कविताएँ हैं जो स्वामी जी ने खुद ने लिखी है, चाहे इंग्लिश में लिखी हो चाहे बंगला में लिखी हो, उसका अनुवाद दिया गया है, वो स्वामी जी की खुद की रचना है। लेटर्स ऑफ स्वामी विवेकानंद ये स्वामी जी की खुद की रचना है। और राजयोग ग्रंथ ये डिक्टेशन दिया, और ये भी मिस वाल्डो का एक उनके क्रेडिट को जाता है कि उन्होंने वो राजयोग ग्रंथ का डिक्टेशन लिया स्वामी जी के पास से और उसको वो बाद में वो पुस्तक प्रकाशित हुई। उसके सिवा की जितनी किताबें निकली हैं वो सभी स्वामी विवेकानंद जो प्रवचन दिए किसी और ने सुने और फिर उसको दिया गया। जैसे कि गुडविन ने शॉर्ट हैंड में जो प्रवचन सुने, शॉर्ट हैंड में जो लिखा लिपिबद्ध किया, उसको बाद में complete works of Swami Vivekananda में डाला गया। तो उसमें कुछ संशोधन, किसी ने बहुत अच्छी बात कही, एक कमेंट्स दिया है कि उस दिन जो ये बात कही थी कि केवल राजयोग ग्रंथ ही स्वामी जी की ओरिजिनल रचना है, तो उसमें काव्य भी है, वो भी स्वामी जी की ओरिजिनल रचना है, पत्र तो मैंने कहा ही था। और उन्होंने बताया वो भी बात सच है, स्वामी विवेकानंद जी के अनुरोध पर उनकी तीव्र इच्छा के अनुसार बंगला में एक मैगजीन प्रकाशित होना शुरू हुआ अठारह सौ छियानवे से कलकत्ता से, उद्बोधन नाम की पत्रिका। उसके लिए स्वामी जी ने कुछ लेख लिखाए थे, कुछ लेख भेजे थे, वो बंगला में थे, बाद में उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन कंप्लीट वर्क्स में आ गया। जैसे पूर्व और पश्चिम, the east and the west, Parivrajak, भाब्बर कथा, चिंतनीय बातें, मैटर्स फॉर थॉट, और वर्तमान भारत, ऐसे कुछ कुछ जो लेख स्वामी विवेकानंद जी ने जो उद्बोधन के लिए दिए थे वो बाद में उसका ट्रांसलेशन होकर के कंप्लीट वर्क्स में आया है और सभी लैंग्वेज में उसका ट्रांसलेशन हुआ है। तो ये संशोधन थोड़ा करना जरूरी था। और कुछ प्रवचन जो हमको और मिले हैं जिसके लिए लिपिबद्ध करने के लिए आश्रय जाता है, वो है इडा एंसल। इडा एंसल ये अमेरिका में San Francisco में उस समय थी और उसने सब स्वामी विवेकानंद जी के प्रवचन सुने थे और वो शॉर्ट हैंड जानती थी, तो उसने अपने स्वांत सुखाय उसने ये प्रवचन लिपिबद्ध कर लिए थे, करीब करीब तेरह प्रवचन लिपिबद्ध किए थे, वो अपने पास उन्होंने रखा था।
क्यों? क्योंकि पास रखा था, क्योंकि वो बोलती है कि स्वामी विवेकानंद जी जब बोलते थे तो इंस्पायर्ड होकर के बोलते थे, तो इतना उनका वह प्रवाह इतना अधिक होता था कि उसको कैच करना साधारण stenographer के लिए पॉसिबल नहीं था। गुडविन तो कर लेते थे क्योंकि वो बहुत एक्सपर्ट थे, 300 वर्ड से पर मिनट से ज़्यादा उनकी स्पीड थी। इसकी स्पीड 300 वर्ड पर मिनट नहीं थी। उसने कहा कि स्वामी जी का जो वह जो प्रवाह है उसको कैच करने के लिए कम से कम तीन थ्री हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट का उतना ऐसा stenographer तो मैं नहीं थी, और ऐसे stenographer मिलना मुश्किल है। गुडविन वॉज एन एक्सेप्शन। तो जो भी होगा, तो इसलिए उन्होंने जो प्रवचन लिख के रखे थे अपने स्वांत सुखाया, उसमें कहीं कहीं पर गैप आ गई थी, क्योंकि वो पूरा तो सुन नहीं पाई थी, तो कहीं कहीं पर गैप थी, इसलिए वो इम्परफेक्ट अवस्था में थे, इसलिए उसने पब्लिश नहीं होने दिया। पर मरने के पहले उसको लगा कि मानव जाति को मैं डिप्राइव कर रही हूँ फ्रॉम ए ग्रेट ट्रेजर, जैसा है वैसा ही कर दूँ। तो आपको देखेंगे कुछ कुछ प्रवचन में वो गैप रखी है, और एडिटर ने फुट नोट में लिखा है कि ये शब्द शायद हो सकता है, या फिर ब्रैकेट में रख दिया शब्द, या गैप रखी है वहाँ पर जो डॉट डॉट डॉट, या तो डॉट ऐसे ही रहने दिया है, और या फिर गैप में वहाँ पर एक ब्रैकेट रखा गया है which is provided by the editor, not provided by the writer. तो ये इस प्रकार से ये तेरह अमूल्य लेक्चर्स जो स्वामी विवेकानंद जी ने San Francisco के विभिन्न एरियाओं में दिए थे, जिसको इडा एंसल ने स्वयं सुना था, ये हमारे पास उपलब्ध हुए। ये हमारे लिए बहुत बड़े सौभाग्य की बात है। तो इडा एंसल का जन्म हुआ था 1876 में न्यूयॉर्क में, और बॉस्टन में उसका बचपन कटा। बाद में वो वेस्ट कोस्ट में आ गई, मतलब San Francisco साइड में, और एट्थ ग्रेड समाप्त करके फिर उसने शॉर्ट हैंड सीखा और stenographer के हिसाब से काम करने लग गई, और पहले San Francisco में, बाद में फिर Los Angeles में। और बचपन से ही crippled थी, फिजिकली हैंडीकैप थी और बहुत दुबली पतली थी। तो ये बाद में उसी समय जब वो जॉब कर रही थी, तब ये स्वामी विवेकानंद जी वहाँ पर गए थे और स्वामी विवेकानंद के प्रवचन ने सुने। और फिर जब स्वामी विवेकानंद जी किसी भक्तों के अनुरोध पर कैंप परसी में जब गए थे, तो उसमें कुछ सेलेक्टेड लोगों में लोगों को इनवाइट किया गया था, उसमें से वो भी थी। इसके कारण वो स्वामी विवेकानंद के घनिष्ठ संपर्क में आई। उसकी कुछ बातें उसने रेमिनिसेंस में लिखी है।
और ये जो बाद में अंतिम समय में उसने क्या किया, बाद में उसका ये सौभाग्य रहा कि रामकृष्ण देव के जितने संन्यासी शिष्य आए अमेरिका में, उन सब के साथ उनकी मुलाकात हुई, उनके साथ उनका संपर्क हुआ। स्वामी विवेकानंद, स्वामी अभेदानंद, स्वामी तुरीयानंद और साथ साथ में केवल स्वामी शारदानंद जी से वो नहीं मुलाकात कर पाई थी, बाकियों की वो शायद उस समय वेस्ट कोस्ट में नहीं आए थे। बाकी ये अभेदानंद जी, तुरीयानंद जी, विवेकानंद जी और त्रिगुणातीतानंद जी, ये सब के संपर्क में आई थी। और स्वामी तुरीयानंद जी के पास से उसने दीक्षा ली थी। उसने स्वामी तुरीयानंद जी ने उसका नाम दिया था उज्ज्वला, ब्राइट वन। सचमुच में ब्राइट थी वो, इंटेलिजेंस तो इंटेलिजेंस काफ़ी था। और स्वामी तुरीयानंद जी उसको प्रेम से बेबी कह के बुलाते थे, क्योंकि दुबली पतली थी, हैंडीकैप थी, उसको अच्छी स्पिरिट में रखने के लिए, और वो जॉली भी बहुत थी, she was quite humorous. तो स्वामी जी ने उसका, तुरीयानंद जी महाराज ने उसका नाम दिया उज्ज्वला, पर बेबी कह के पुकारते थे। यही बाद में अंतिम समय में, अंतिम दिनों में वो हॉलीवुड सेंटर में चली आई, जब उसका नाइनटीन रिटायरमेंट हो गया, उसके 1948 में वो Vedanta Society of Southern California उसमें वो चली आई और फिर वहाँ पर वो रहने लग गई as an inmate, as a sanyasini, as a nun. जैसा वो एक एक्सेप्शनल केस है, अमेरिका में दो सेंटर ऐसे हैं जहाँ पर एक्सेप्शन केस में नन्स रह सकती हैं। एक है Vedanta centre of Southern California, एक है Vedanta society, Vedanta Society of Southern California Hollywood में, और Vedanta Society of Northern California San Francisco. ये दो जगह पर कुछ नन्स है, अमेरिकन नन्स, उनको वहीं पर ब्रह्मचर्य दीक्षा मिली, वहीं पर संन्यास दीक्षा मिली, चाहे तुरीयानंद जी महाराज दी हो, चाहे अभेदानंद जी दी हो, त्रिगुणातीत महाराज ने दी हो। तो और उस समय के ज़माने में ये समुद्र पार करना तो बहुत ही मुश्किल था, बहुत कॉस्टली पर पड़ता था, लंबा भी पड़ता था, था। तो यहाँ पर जैसे आजकल जो है सब कुछ कुछ साधु ब्रह्मचारी वहाँ के जो रहते हैं वो आते हैं संन्यास दीक्षा लेने के लिए, क्योंकि now it is easy है, फ्लाइट में बैठे बारह पंद्रह घंटे में पहुँच गए, ऐसा नहीं था उस समय। तो जो भी होगा, इसलिए अब वो अमेरिकन नन्स, अब उनको तो नन्स बनना है, तो शारदा मठ तो उस समय हुआ भी नहीं था। ये जब सब शुरू, ये लोगों ने जब ज्वाइन किया, शारदा मठ तो 1953 में हुआ, और ये अमेरिकन जो आपने देखा कि वहाँ पर महिलाओं ने महिलाओं ने ही बहुत ज़्यादा ये रामकृष्ण विवेकानंद आइडियोलॉजी को अडॉप्ट किया, वेदांत मूवमेंट को अडॉप्ट किया, वेदांत आइडियोलॉजी को अडॉप्ट किया। तो ये लोग इंस्पायर्ड होकर के ब्रह्मचारी रहना चाहती थी, संन्यास दीक्षा ग्रहण करना चाहती थी। इसलिए ये एक विशेष कहा गया कि ये दो सेंटर ऐसे हैं, सदर्न California, नॉर्दर्न California, जहाँ पर नन्स रहती थी। तो उसी जगह पर सदर्न California में हॉलीवुड में, ये हॉलीवुड के हमारे सेंटर में ये इडा एंसल रहती थी और उसने नन्स के, नन के समान रहती थी। और उसी समय Swami Prabhavananda जी इंचार्ज थे और उसने Trabuco में जब वो सेंटर हुआ, this was a sub centre of California, Southern California, Hollywood का सेंटर का जो sub centre, तो वहाँ पर जब मंदिर बना तो मंदिर में उसने एक बहुत बड़ी, उसके पास जो रेलिक्स थी वो उसने दे दी। वो रेलिक क्या थी? स्वामी विवेकानंद जी जो पीले रंग की जो पगड़ी पहनते थे उसका टुकड़ा उसके पास था, वो उसने वहाँ पर मंदिर में रखने के लिए एज ए रेलिक उन्होंने उसको सेक्रीफाइस कर दिया। और ये Gurudas Maharaj Swami Atulanandaji जो ओरिजिनली वहाँ अमेरिका में स्वामी विवेकानंद के संपर्क में आए थे, बाद में भारतवर्ष में आए और भारतवर्ष में ही बहुत रहते थे, भारतवर्ष में रह गए थे। तो ये तुरियानंद जी महाराज के विशेष संपर्क में आए थे। और उज्ज्वला भी, ये भी स्वामी तुरियानंद जी महाराज शिष्य, दोनों स्वामी तुरियानंद जी के शिष्य। तो Gurudas Maharaj के साथ उनका बहुत ही अच्छा था, उनके साथ पत्र व्यवहार होता रहता था रेगुलर। और फिर बाद में जब एक बार विद्यात्मानंद जी, स्वामी विद्यात्मानंद जी माने जॉन एल, उसकी एक किताब भी आपने पढ़ी होगी, ये यांकी विद the Swamis, John L, ये बहुत ही हमारे वरिष्ठ संन्यासी थे, अभी नहीं रहे, ब्रह्मलीन हो गए। ये उस समय वहाँ हॉलीवुड सेंटर में थे, बाद में फ्रांस सेंटर में भी रहे, कई सेंटर्स में रहे। तो ये हॉलीवुड के सेंटर में उस समय थे। वो ये इडा एंसल के साथ उनका काफ़ी परिचय था। तो वो जब अमेरि भारत गए थे तब अतुलानंद जी ने बोला कि उज्ज्वला के लिए मैं क्या भेजूं। सोचने सोचते उनका अच्छा ठीक है, एक कैन भेजता हूँ, एक लाठी, क्योंकि वो तो इस प्रकार से फिजिकली हैंडीकेप थी। तो उसके लिए फिर कंखल में ढूंढ ढांड करके एक कैन खरीद करके और फिर विद्यात्मा जी उसको ला करके दिया, वो बहुत खुश हुई। और बाद में जब उसकी जब अंतिम दिन आया, अंतिम दिन आया तो उस समय उसकी उम्र थी लगभग पचपन साल, 1955, 79 इयर्स की बहस थी। और 1955 की बात है कि जब अचानक एक दिन सुबह किसी ने कहा कि ब्रह्मचारिणी जो उनकी सेवा उनके साथ रहती थी, कहा कि वो तो सुबह आंखें नहीं खोल रही है, तो रात को ही उनको मानो यह आया था एक अटैक और इस प्रकार से वो चल बसी थी। तो फिर यह वेद्यात्मान जी आए तो कैसे भी करके फिर वो तो लगभग कॉमा में थी, फिर भी बहुत प्रयत्न करने के बाद दोपहर को थोड़ा होश आया, थोड़ा होश आया तब विद्यात्मन जी कहा तुमको सब याद है? तो कुछ भी नहीं बोली, पर बहुत धीरे स्वर में केवल इतना ही कहा, मदर। ये तुरियानंद जी महाराज उनको हमेशा कहा करते थे कि देखो अंत में मदर ही तुमको देखेगी, तो इतना ही शब्द मिला, मतलब फिर समझ गए विद्यात्मन जी कि इसका सचमुच में जो स्वामी तुरियानंद जी गुरु के आशीर्वाद से इसकी मुक्ति हो गई। मदर इतना बोल करके एक दो बूंद आंसू निकले और फिर वो श्वास उसकी बंद हो गई। ये मदर बोलते बोलते उसने शरीर छोड़ दिया। अद्भुत उनकी मृत्यु हुई। Swami Prabhavananda जी महाराज ने जब सुना तो उन्होंने यही कहा कि उसके गुरु आकर के उसको ले गए। तो यह मानो एक इडा एंसल भी एक Swami Vivekananda की लीला जो कथा है उसकी एक महत्वपूर्ण कड़ी। उन्होंने अपने रेमिनिसेंस बहुत अच्छे लिखे हैं। रेमिनिसेंस ऑफ Swami Vivekananda अच्छी किताब है, उसमें आपको इडा एंसल के संस्मरण मिलेंगे, उसमें से एक आध दो कुछ संस्मरण हम सुना देख सकते हैं। Swami Vivekananda के बारे में बोलते थे कि Swami Vivekananda कभी एकदम उनका जो चलना रहता था एकदम ग्रेसफुल वॉकिंग, कभी हड़बड़ी नहीं करते थे। कोई हड़बड़ी करता था तो उनके ऊपर हंसते थे, बोलते थे स्वामी जी ये ट्रेन छूट जाएगी, कैब छूट जाएगा, ट्राम छूट जाएगी। तब स्वामी जी शांत स्वर में बोलते थे, will there be no next cab? <laughs> इतना सामने वाला का सब एकदम पंचर हो जाता था। तो स्वामी जी का अपना जो कूल हेडेड रहता था, वो कभी भी वो जल्दी हड़बड़ी कहीं नहीं करते थे। लेक्चर के लिए भी देर हो रही है, कोई हड़बड़ी नहीं, शांत भाव से आएंगे, भले देर हो गई देर हो गई, और भले देर हो गई, पर वो जब, जब शुरू किया तब फिर वो तो कहाँ से कहाँ किस दुनिया में ले जाएंगे। तो he did not mind being late. जब उनको किसी ने कहा कि Swami ji you are always late, तो उन्होंने कहा you see we live in eternity. <laughs> मतलब भारतवासी जो हैं हम टाइम में नहीं रहते हैं, हम तो अनंत में रहते हैं, इस प्रकार से। और बाद में जब प्रवचन उनका ख़त्म हुआ तो उन्होंने बोल के रखा था, आ, टॉम एलन नाम के जो एक भक्त थे उनको बोल के रखा था, एक पॉकेट वॉच थी उसको पेंडुलम के समान चला रहे थे, उन्होंने बोल के रखा था दस बज जाएगा तो बंद करना है। तो वो आ, हॉल के लात में बैठ करके पेंडुलम करके हिलाने लगे घड़ी इस प्रकार से।
तब स्वामी जी ने कहा, अरे you are showing the watch to me, I have not yet started, I was just warming up. तो स्वामी जी ने कहा, अरे तुम मेरे को अभी से घड़ी दिखा रहे हो, अभी तो मैंने शुरू नहीं किया है प्रवचन, मैं तो जस्ट बिगिनिंग इंट्रोडक्शन दे रहा था, जो भी होगा। तो इस प्रकार Swami ji was beyond time. पर उनकी बात अलग है, वो महापुरुष अनंत में रहते थे और एक बात से लेकर के वो बहुत मजाक करते थे, you western people are always afraid of losing your individuality. कोई कोई आके बोलते थे, Swami what will happen to my individuality if we practice this Vedanta. हम्म, आत्मन आत्मन करते हो, ब्रह्मन हो गया तो ब्रह्म में लीन हो जाएँगे, what will happen to my, what will happen to my individuality. तो स्वामी जी, आ, उसकी मजाक करके बोलते थे, everybody is so afraid here in West country, in, in the West about losing individuality, ऐसा करके अलग-अलग बोल करके बोलते थे। और फिर समझाते थे, अरे ये drop also was like you was weeping, what will happen to me if I mix with the ocean. Ocean says don't worry, we are all, all you will be meeting not with, you will be meeting with all your brothers and sisters, and if at all you don't like me, then you go as a vapor and become rain again, don't worry. तो ये लूजिंग इंडिविजुअलिटी के बारे में बोलते थे। फिर स्वामी जी बार बार बोलते थे, the less you read the better, जितना कम पढ़ो उतना अच्छा है। आजकल देखिए सब जगह पर, अभी तो पढ़ने तो नहीं है, पर वो यूट्यूब में इधर उधर के लेक्चर सुन करके और इधर का इंटरनेट से उधर ये करके व्हाट्सएप मैसेज कितने प्रकार के आते हैं, ऐसा करके सब लोग का दिमाग ही ख़राब हो गया। उसमें कौन सा सच है, कौन सा नहीं है, कौन सा ऑथेंटिक, कौन सा नहीं ऑथेंटिक। तो स्वामी जी ने कहा, पहली बात तो उस समय किताब का ही बात था, वो तो स-, ये सब तो था नहीं। बोले किताबें कितने प्रकार की किताबें पढ़ करके इंडाइजेशन हो जाता है, मगर दिमाग खराब हो जाता है। बोले don't read any book which is not written by a realised soul. पहली बात, यदि आध्यात्मिक आध्यात्मिक लोगों के लिए बता रहे थे, if you really want to advance in spiritual life you read the books only. और फिर उन्होंने कहा गीता उपनिषद उस प्रकार की कुछ किताबें, सेलेक्टेड किताब पढ़ करके उसके ऊपर ध्यान करो, उसके ऊपर चिंतन करो और प्रैक्टिस, मेडिटेशन प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस के ऊपर ज़्यादा ध्यान दो। और उन्होंने ये कहा कि आज की एजुकेशन सिस्टम ही ऐसी कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ठूस दी जाती है एकदम, before the mind is ready to mind control सिखाया नहीं जाता। और इसे स्वामी जी ने उसी संदर्भ में कहा था, if I had to do my education over again, I will not undergo the present system of education. First I will learn how to control my mind, how to concentrate my mind, then information I can have at my own wish. कि मुझे कहा जाए कि फिर से शिक्षा लेना तो मैं वर्तमान शिक्षा पद्धति में दाखिल नहीं होऊँगा, पहले पहले मन को एकाग्र करना सीखूँगा, मन को नियंत्रित करना सीखूँगा, फिर ये जानकारी तो मैं कैसे भी करके ले लूँगा।
ये स्वामी जी कहा करते थे। तो इन्होंने कहा था the less you read the better. फिर वो स्वामी जी ने कहा था एक बार कैंप इरविंग में जब शाम को जो फायर प्लेस के सामने धुनी लगाकर उसके बाद में सब लोग ध्यान करते थे, बोले तुम लोग को जिसके ऊपर ध्यान करना हो करो। पहले बहुत अच्छा डिस्कोर्स दिया, उसके बाद में सब लोग ध्यान करने जब बैठे, तुम लोग को जिस पर ध्यान करना हो करो, I will meditate on the heart of lion, मैं तो शेर के हृदय पर ध्यान करूँगा। और उसके बाद इडा एंसल बोलती है कि इतना अच्छा सबका मेडिटेशन हुआ, we will all transported to another this one. अब उस समय जहाँ कैंप इरविंग में सब ये लोग काम करते, ये लोग, अ, सब शिविर जहाँ लगाए थे, यहाँ पर आध्यात्मिक साधना होती थी, तो एक छोटा सा किचन भी था। तो किचन में रसोई बनाते थे पारी पारी से और फिर खाते थे। अब वो लोग चाय कॉफ़ी पी रहे थे, इधर कुछ दूर पर कोई एक प्रोजेक्ट चल रहा होगा गवर्नमेंट का, किसी का प्रोजेक्ट चल रहा होता, उसमें कुछ निग्रो ये बच्चे लोग कुछ काम कर रहे थे, मजदूर काम कर रहे थे। उसमें से एक मजदूर जो बल-, बालक था, वो स्वामी जी को देखा कि उसको लगा कि ये तो हमारे भाई बंधु लगता है, <laughs> थोड़ा सा ब्लैक है। तो वो उसके पास में आया, बोला कि उसको कॉफ़ी पीने की इच्छा थी। तो उसने यही कहा, अब वो इंग्लिश तो जानता नहीं था, उसने इतना ही कहा कि white man like coffee, red man like coffee, black man like coffee, I like coffee. तो उसके बाद में स्वामी जी कहा इसको कॉफ़ी दो। और फिर सारा दिन बहुत मजाक करते थे, आ, यही बात बोलते थे, white man like coffee, black man like coffee. <laughs> ये पूरा सारा दिन उनका ये मजाक चला था। उसके जिस प्रकार से वो छोटा ब-, बच्चा, ये जो बच्चा बोला उसमें। और एक बार ट्रेन में छोड़ने के लिए स्वामी जी गए इडा एंसल को स्टेशन, तो ट्रेन आई, उसके बाद से छोड़ रहे थे, तो फायरमैन ने इंजीनियर को बोला, फायरमैन टोल्ड द इंजीनियर, जब स्वामी जी को देखा तो बोला who is this sky pilot, <laughs> उसका नाम दिया स्काई पायलट। तो पहले तो ये भी चकरा गई इडा एंसल कि स्काई पायलट का मतलब क्या होता है। बोले हाँ, उसके लैंग्वेज में यही है कि एक तो धर्मगुरु है, उसके लैंग्वेज में स्काई पायलट बोल रहा है, मतलब जो आपको आकाश में ले जाएगा पायलट। और दूसरा, स्वामी जी की नज़रें कभी भी नीचे नहीं रहती थी, आकाश की ओर ही रहती थी। ये स्वामी, ये इडा एंसल ने मार्क किया था। He is lies never where below the telegraphic line, telegraphic wire, उसके ऊपर ही उनकी दृष्टि रहती थी, ऊर्ध्व दृष्टि वाले थे हमेशा। तो इसीलिए वो इंजीनियर, फायरमैन ने इंजीनियर को कहा who is this sky pilot. तो बाद में ये इडा एंसल को ये बात अच्छी लग गई स्काई पायलट वाली। और इस प्रकार से स्वामी जी की और भी कई बातें उसने लिखी है। लास्ट बात कर दें कि स्वामी जी को गरीबों के प्रति या जो निम्न वर्ण के प्रति उसमें बहुत ही विशेष सहानुभूति थी। तो एक बार वो रेस्टोरेंट में लोग ले गए थे, तो वो ये आइसक्रीम सोडा लाए तो उसमें बराबर नहीं था, तो उन्होंने स्वामी जी कहा तुम बदला सकती हो? तो वेट्रेस ने कहा हम बदला सकते। तो वेट्रेस जल्दी वहाँ पर जाकर बदलाने गई और वो मैनेजर उसको वो डांटने लगे, क्यों तुम इस प्रकार से दूसरा ले गई थी। फिर स्वामी जी ने वहीं से चिल्ला के कहा, if you say one more word to the waitress I will take all the soda, <laughs> ice cream soda of your restaurant. <laughs> बोले अभी यदि उस तुमने एक बार भी शब्द भी उसको कहा ना, वेट्रेस को इस प्रकार डांट रहे हो, उनको इतना दुख लगा कि मेरे कारण वेट्रेस को दुख हो रहा है, उसको डांट पड़ रही है। बोले तुम्हारा सब आइसक्रीम सोडा मैं ले लूँगा, <laughs> ज़्यादा डांटो मत। तो इस प्रकार से बहुत अच्छे रेमिनिसेंसेस इडा एंसल ने कहा, उज्ज्वला ने। और टॉम एलन के रेमिनिसेंसेस जो हैं वो आज अभी नहीं देखेंगे, समय हो गया, कल हम उसको देखने का प्रयत्न करें, कल नहीं करेंगे, कल, कल तो हम जन्माष्टमी है तो श्री कृष्ण भगवान के बारे में कुछ बातें करेंगे। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री राम कृष्णार्पणमस्तु।